दोस्तों अलिगर्ण मुस्लिम इंटिटी के PhD के फॉर्म आगे हैं और आप लोग अपलाई भी कर सकते हैं फॉर्म का डेट 8 से शुरुआत हो चुकी है और ये फॉर्म का जो लास्ट डेट है वो 31 अक्टूबर तक रहेगा लेट फी के साथ 6 नौवंबर तक आप अपलाई कर सकते हैं प्रोसेसिंग फी 850 रुपया है और फॉरें नेशनल्स के लिए 8200 है आप जब भी फॉर्म अपलाई करेंगे तो आप अपना एलिजिबिलेटी देख लिजेगा टेस्ट होगा और विदाउट टेस्ट भी होगा बहुत सारे ऐसे नेशनल लेबल पर टेस्ट होते हैं जिस टेस्ट के बाद एक्जेम्शन्स होता है जैसे UGC नेट हो गया नेट एक्जाम निकालने के बाद पीजडी में बहुत सारे एक्जामनिशन्स आपको नहीं देने होते हैं मतलब आपका जो पीजडी के एंट्रेंस एक्जामनिशन्स है वो नहीं देने होते हैं अगर आप UGC नेट कॉलिफाई किये हो बाकी आप डेटेल इन्होंने पीजडी का ओडिनेंस आपको एम्यू को कॉंट्रोलर एक्जाम्स डॉट कॉम पर डाल दिया है वहाँ पर पढ़ सकते हैं सेलेक्शन क्राइटेरिय में उन्होंने साफ साफ लिख दिया है कि रिटेन टेस्ट होगा उसके बार प्रेजेंटेशन कम इंटर्वी होगा और जो भी शॉट लिस्टेड होंगे उनको जो प्रेजेंटेशन कम इंटर्वी के बाद उनका रिजल्ट आएगा और बहुत सार पढ़ लिजेगा अलिकर्ण मुस्लिम उनिसिटी के सेल्फ फाइनेंस का भी रिजल्ट आ गया था और कॉंसेलिंग भी शुरुआत हो गई थी अब 2024 के फॉर्म निकलेंगे बस यह ऑक्टूबर चलना है नौमबर दिसंबर तो कुछ महीने बचे हुए हैं अभी से अगले साल पर देता हूँ और TVAT classes पर भी देता हूँ तो चैनल पर नहुते ज़रू सब्सक्राइब कर लिजएगा क्योंकि आगे आपके तयारी के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं चैनल पर नहुते सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो पसंद है तो लाइक अपने देश की जनता को बताइए कि एम्यू जैसे अच्छी संस्ता में PhD के admission के form आ गये हैं और applications भी अभी आप लोग apply कर सकते हैं